बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम बैंगन बैंगन को भून लेंगे। तीन अदद बैंगन लिए हमने तो इसे हम चूल्हे पर रख देंगे ताकि ये अच्छी तरह भुन जाए, अंदर से अच्छी तरह पक जाए। तो तीन अदद बैंगन लेकर हम इनको चूल्हे पर रख देंगे। जब बैंगन भुन जाएंगे तो हम इन्हें पानी में डाल देंगे और थोड़ी देर बाद इनका छिलका उतार के किसी बर्तन में रखेंगे और इनके पीसीस जो है वो कट कर लेंगे। अच्छे से इनको जो है वो पीसेस छोटे छोटे कट कर लेंगे। जब पीस कट हो जाएंगे तो अच्छे से हमने इनके पीस जो है वो कट कर लेने हैं। छोटे छोटे से पीस जो है वो हम इनके कट कर लेंगे बैंगन के। उसके बाद जो है वो हम एक अदद प्याज, दो टमाटर और चार, तीन तीन से चार अदद मिर्चें और थोड़ा सा धनिया और नमक, मिर्च, ज़ीरा। इसमें ऐड करने के लिए हम एक प्लेट में और ये छोटी सी प्लेट में हम मसाला और बड़ी प्लेट में जो है वो टमाटर और सब ये एक जगह रख लेंगे। घी लाल करेंगे, घी गरम करेंगे और घी गरम करने के बाद हम इसमें प्याज जो है वो ऐड करेंगे और अच्छी तरह प्याज लाल ब्राउन होने तक, लाइट ब्राउन होने तक हम इस प्याज को जो है वो भूनेंगे। ओके जी, अब जो ये प्याज है मेरी वो लाइट ब्राउन हो गई है। अब इसमें मैं वन टीस्पून जो है लहसुन अदरक शामिल करूँगी और इसे अच्छे से भून लूँगी कि लहसुन अदरक की जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। अच्छे से भुनाई करूँगी और इसमें जो है वो जो बैंगन कट पीस किए हुए थे मैंने, बैंगन के जो पीस किए थे छोटे छोटे कट किए हुए, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी, शामिल करूँगी और अच्छी तरह इन्हें भूनूँगी। अब इसमें मैं मसाला ऐड कर दूँगी, लाल मिर्च, ज़ीरा और नमक, और इसे भूनूँगी। अच्छी तरह इसे भून लूँगी ताकि मसाला जो है वो इसमें शामिल हो जाए। और फिर इसमें टमाटर ऐड कर दूँगी, टमाटर और हरी मिर्चें इसमें मैं ऐड करूँगी और अच्छी तरह भूनूँगी। जी, ज़बरदस्त खुशबू आ रही है माशाल्लाह। और फिर इसको मैं जो है वो पाँच से आठ मिनट के लिए दम पे रख दूँगी। माशाल्लाह देखें, अब दम खोलने के बाद जो है वो देखें कितनी प्यारी लग रही है माशाल्लाह। मेरा bengan ka bhurta है वो, उसकी जो है वो शक्ल ही चेंज हो गई है माशाल्लाह, बहुत अच्छा लग रहा है। अब इस पर मैं गार्निश के लिए धनिया काट के गार्निश कर दूँगी। ओके जी, मेरी रेसिपी जो है वो तैयार हो गई है। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। तो मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें और शेयर करें।